आज मैं आपको ऐसे हैकर्स के बारे में बताने वाला हूँ जो कि पूरी दुनिया में अपनी बेस्ट हैकिंग के लिए मशुहूर है नमबर वन हैकर इन समय सबसे खास होने वाला है तो वीडियो को एंड तक जरूर देखना आपकी इंटरनेट बैंकिंग कितनी सेफ है जब मैं आप लोगों को एक ऐसे हैकर के बारे में बताऊँगा तब आपको पता चलेगा कि आपके ऑनलाइन बैंक अकाउंट्स कितने सेफ हैं लगबग दो सालों तक अलबर्ट गॉंजालेज ने नेटिजन्स के क्रेडिट कार्ट की चोरी करी इस ओनलाइन क्रेडिट कार्ट चोरी को अभी तक के इतिहास की सबसे बड़ी चोरी बताया गया है यहाँ पर अलबर्ट ने करीब 170 मिलियन क्रेडिट कार्ट और ATM नंबर्ज को रिसोल्ड किया है इसके लिए उसने एक स्निफर को इंस्टॉल किया था स्निफर ऐसे सॉफ्ट्वेर होते हैं जो की डाटा की चोरी करते हैं स्निफर इंस्टॉल करने के बाद उसने इंटरनेट कॉर्परेट नेटवर्क्स की डाटा की चोरी करी इस अपराद के लिए उसे 20 सालों की सज़ा सुनाई गई नमबर 9 अस्त्र अस्त्र एक संस्कृत का शब्द है जिसका मतलब है वेपन यानि हत्यार ये इस हैकर का हैकिंग नेम था ये है हैकर केवल वेपन्स की चोरी और उनको बेचता है ये है एक 58 साल का बूड़ा ग्रीक मैथमेटिशन है जिसने की फ्रांस के डी असॉल्ट ग्रूप को हैक कर लिया था और उनकी वल्नरेबल वेपन्स टेक्नोलोजी की डाटा को चोरी कर लिया था इसने करी पात सालों तक उन्हें अलग अलग देशों की बिक्री करने से रोपता रहा हैरानी की बात है कि अभी तक ऐसे किसी हैकर को पकड़ा नहीं गया है और ऐसे हैकरों की तलाश सन 2002 से आज तक चल रही है कुछ लोगों के अनुसार अस्तर ने लगबग 360 मिलियन डॉलर्स के डाटा को बेच दिया जिससे की कंपनी उसको बहुत जादा घाटा हुआ था नमबर एट एनॉनिमस रॉबिन हुड के विशे में कौन नहीं जानता है जो की हमेशा जरूरत मंदों की साहिता करता था लेकिन उसके काम करने का अंदाज बाकी लोगों से अलग था ठीक उसी तरह अब डिजिटल एज में भी एक डिजिटल रॉबिन हुड मौजूद है जो कि Robin Hood की परंपरा को आगे बढ़ा रहा है एक hackers का group है जिनका नाम है Anonymous और ये लोग अपने supporters के बीच Digital Robin Hood के नाम से जाने जाते हैं Short में इन्हें Announce भी कहा जाता है ये हमेशा government, religious और corporate websites को अपना निशाना बनाते हैं जैसे कि The FBI, CIA, PayPal, Sony, Mastercard और भी बहुत सारी बड़ी कंपनिया इनका मुख्य टार्गेट रह चुके हैं इनके group के members का कहना है कि ये लोग केवल internet censorship और control को अटेक करना चाहते हैं No.7 Kevin Mitnick Kevin एक ऐसा hacker है जो कि हमेशा अर्मानी सूट पहना रहता है यदि आप इसके चेहरे को ठीक से देखेंगे तब आपको एक mid 40's का एक आदमी ही लगेगा इसके चेहरे से आप ये कभी नहीं कह सकते कि ये एक cyber criminal है एक समय था जब ये US का most wanted cyber criminal था लेकिन अब ये एक entrepreneur बन चुका है एक समय था जब केविन ने Nokia, Motorola यहां तक की Pentagon को भी have कर लिया था इसे कई अपराद के लिए guilty का करार दिया गया है जिसमें इसे wire fraud, computer fraud जैसे crime भी शामिल है इन crimes के लिए इसे 5 सालों के लिए jail में भी रहना पड़ा इसके कारणामें इतने रोचक हैं कि इन्हें कई films जैसे की The Take Down और Freedom Downtown में भी दिखाया गया है अपने सपनों के कार या घर के लिए आप कितनी हद तक जा सकते हैं किसी online contest या radio show contest को जीतने के लिए आप क्या कर सकते हैं शायद आप अपने luck को try करते रहे हैं लेकिन अगर आप केविन पॉलसन नहीं हैं तो पॉलसन ने एक radio show के call in contest को hack कर लिया था जिसकी मदद से वो एक Porsche कार जीतना चाहता था इसने अपना hacking name Dark Dent रखा था जब इसे FBI ने खोजना शुरू करा तब ये underground हो गया बाद में इसे दोशी पाया गया और बहुत सारे crime के लिए जैसे की mail hacking, wire hacking और computer fraud, money laundering ऐसे ही बहुत सारे cases में इसे criminal करार दिया गया लेकिन इसके बाद इसे career बदलने का मौका भी दिया गया जिसके कारण अब ये wire company का एक senior editor है नमबर 5 जोनाथन जेम्स ये है पहला juvenile था जिसे की cyber crime के अपराद में 16 साल की उम्र में जेल हुई थी जोनाथन जेम्स इसका hacking नेम है comrade इसने US department की defense threat reduction agency को hack कर लिया था इसके साथ इसने एक sniffer को भी install किया था जो की DTRA employees के बीच हो रहे सारे message को इसके पास भेजता रहता था इनी messages को track करके इसने बहुत सारे passwords और user names को प्राप्ट कर लिया इसके अलावा उसने employees के बहुत सारे personal details को भी चुरा लिया इन सारी चीजों ने NASA को उनके system को shutdown करने के लिए बात भेज़ कर दिया था जिसके चलते उन्हें अपनी जेप से 41,000 डॉलर खर्च करने पड़े Comrade ने 2008 में suicide कर लिया इसकी वज़े पता नहीं चल पाई है कि Comrade ने ऐसा क्यों करा इन दोनों पार्टनर्स ने over sensitive nerves को target किया जहां पर इन दोनों ने मिलकर USA और North Korea के बीच कई बड़े issues खड़े कर दिये इन दोनों ने US military computers को hack कर लिया और उसके इस्तमाल से foreign systems में गुशते चले गए इन्हों ने Korean Atomic Research Institute के महदवपूर्ण contents को USAF system में upload कर दिया लेकिन इन में से ज़्यादा contents South Korea के लिए ज़्यादा important थे लेकिन कुछ भी हो इन दोनों hackers की वज़े से बहुत बड़ा international issue खड़ा हो सकता था जो कि इनके पकड़ने के बाद रोग दिया गया अद्रियन लेमो ने अपने career में switch करना चाहा जब उसे ये पता चला कि उसकी काबिलियत उसके skills में है वो तब एक बड़ी news बन गया जब उसने yahoo, microsoft, google और the new york times जैसी बड़ी companies को hack कर लिया जिसके बाद में उसे arrest कर लिया गया लेकिन उसके साथ ही उसे एक American threat analyst की उपादी भी मिल गई जो बाद में उसके बेहत काम आई एक ऐसा लड़का जो की बड़ी-बड़ी companies के accounts को एक normal जगह जैसे cafeteria, libraries, internet cafe ऐसी जगह उपर बैट कर hack कर लेता था बाद में इसने कई बड़ी criminals को FBI की मदद से भी पकड़वाया था और इसके बाद लेमो फिर से underground हो गया कुछ लोगों का ये भी कहना है कि हो सकता है वो undercover होके FBI के साथ काम कर रहा हो नमबर टू, LULS SEC या इसे LULS Security के नाम से भी जाना जाता है ये एक high profile black hat hacker group है black hat hacker ऐसे hackers होते हैं जो की illegal तोर पर hacking करते हैं ये hacker group तब लोगों की नजर में आया जब इसने बड़ी बड़ी companies जैसे कि Sony, News International, CIA, FBI और भी दूसरी बहुत बड़ी बड़ी companies को hack कर लिया ये group इतना जाता खतरनाक है कि इन्होंने News Corporations अकाउंट तक को भी नहीं छोड़ा और इन्होंने जूटी रिपोर्ट पब्लिश कराई और बहुत सारे TV स्टार्स के मरने की जूटी कवर भी छापी ये group ये claim करता है कि उन्होंने retirement ले लिया है लेकिन इनका motto जो की है तुम्हारी security पर हम हसते है सन 2011 से अभी भी जिन्दा है ये लोग कई बार बड़े बड़े newspaper वेबसाइट को hack करके अपने retirement की खबर भी publish कर चुके है बहुत सारे लोगों का ये भी मानना है कि ये group बस लोगों की network security में इस्थित कमियों के विशे में लोगों के अंदर awareness create करते है अगर आप hacking के बारे में थोड़ा सा भी interest रखते है तो आपने Gary McKinnon के बारे में जरूर सुना होगा Gary McKinnon एक बहुती curious restless बालक था जिसे की aliens और UFA के विशे में जानकारी प्राप्त करनी थी इसलिए इसने सोचा कि क्यों नासा की website से direct access प्राप्त किया जाए जिससे वो जादा जानकारी प्राप्त कर सके इसलिए इसने 97 US military और NASA computers में एक virus को install किया और उनके कुछ M files को delete भी कर दिया ये सारी चीजें वो अपनी curiosity को satisfy करने के लिए कर रहा था इसी curiosity ने बाद में इसे पकड़वा भी दिया McKinnon को बहुत ही जल्द दोशी का करार दिया गया क्यूंकि इसने military और NASA के websites को अपनी girlfriend की आंटी के घर से hack किया था जो कि London में रहती थी इसने केवल website को hack कर कुछ files को delete करना ही ठीक नहीं समझा बलकि इसने उन लोगों को ये सूचित करना चाहा कि उनकी security कितनी खराब है जिसके लिए इसने एक notice बना कर website के अंदर post कर दिया इससे पता चलता है कि McKinnon कोई आम लड़का नहीं था उसने US Military's Washington Network को जहां की 2000 computers मौजूद थे उससे इसने 24 गंटे के लिए बंद कर दिया था माना जाता है कि पूरे इतिहास में इससे पहले और इससे बड़ा Military Computer Hack कभी नहीं हुआ तो friends आपको इन सब hackers में से सबसे best hacker कौन सा लगा मुझे comments में जरूर बताइए और हाँ अगर आप कोई वीडियो अच्छी लगी हो तो प्लीज इस वीडियो को लाइक करना और अगर आप चैनल पर नए हो चैनल को सब्सक्राइब भी कर लेना